दोस्तों क्या आप किसी लड़की को अपने वश में करना चाहते हैं क्या कोई ऐसी लड़की है जिसे आप बहुत जादा चाहते हैं और आप चाहते हैं कि वो हमेशा के लिए आपके जीवन में आ जाए वो आप से उतनी ही प्यार और इतनी ही मुहबबत से रहने लग जाए ज आपने वश में कर सकते हैं कई बार हमारे पास इस तरह के सवाल आते हैं जहां पर हमारे दर्शक हम से पूछते हैं कि वो किसी से बहुत जादा प्यार करते हैं और पहले उन दोनों की मीच में बहुत जादा प्यार था लेकिन बात में दीरे दीरे चीजे बदल गई कुछ ऐस हो गया जिसकी वज़े से कोई तीसरा इंसान उनके मीच में आ गया या फिर कई बार ऐसा होता है कि situation ऐसी हो जाती है आप कहीं दूर काम कर रहे होते हैं और आपकी girlfriend कहीं दूर होती है या फिर ऐसा भी होता है कि आपकी शादी को थोड़ा समय बीच चुका है और और आपकी पतनी के मीच में पहले जैसा जो समय था वो अब नहीं है तो अगर आप चाहते हैं कि सच में आपका जो पार्टनर है चाहिए वो आपका लाइफ पार्टनर हो या कोई girlfriend हो या boyfriend हो वो आपसे पहले की तरह ही प्यार करने लग जाएं तो आप इस उपाय को कर सकते हैं इस विधी को प्रेम वश्रीकरण भी कहते हैं दोस्तों इस विधी को करना बहुत ही आसान होता है इसे आप दि उसके बाद जिससे आप रेम करते हैं उसे आपको ये लाइची खिलानी है खाने की किसी भी चीज में मिला कर आपकी लाइची उन्हें खिला सकते हैं और इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें कि जो भी चीज आप बनाएं या जो भी चीज अगर बाहर से लेकर आएं तो उस इसके मन में भी आपके लिए बहुत जादा प्यार हो जाता है अब मैं आपको बता देती हूं इसको करना कैसे दोस्तों बेहत आसान है इस इलाइची को मतलब कोई भी एक इलाइची आप लेजी अपने घर से और उसके बाद उसे आपको अपने शरीर से लगा कर 24 गंटे के ल आता है और पसीने से इसमें मतलब आपका जो पसीना है वो इसको टच करना चाहिए या आपकी शरीर की जो गंध है वो इस पे लगनी चाहिए इससे क्या होगा कि इलाइची पूरी तरह से आप जो कर रहे हैं उस चीज में आपकी मदद करें इसके अलावा दोस्तों आपको एक मंतर का उचारण करना है मंतर आप ध्यान से लिख लीजिए या फिर आप जब इसका उचारण करेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा मंतर है मंतर है ओम काम देवाए वश्यम कुरू-कुरू- अमुकम स्वाहा, इसमें आपको अमुकम की जगे पर उस महिला का या उस लड़की का नाम बोलना है, जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं, दिन में जब आपने इलाइची को अपने पास रखा होगा, उस समय आप किसी भी समय या पूरा दिन जब भी आपको समय मिले, आप इस मंतर का उचारन करते जाएए, और 24 गंटे जब हो जाएंगे, उसके बाद आपको इस लाइची को वहाँ से हटाना है, और इसका चूरा बनाकर याने की पाउडर करके इसे आपको उस व्यक्ति को खिला देना है, जिस भी व्यक्ति के नाम से आपने इस मंतर को किया है, यह लाइची सिर्फ और सिर्फ उसे ही खिलानी है, इस बात का बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखिएगा, मंतर में जहां पर मैंने अमुकम बोला है, वहाँ पर आपको उस व्यक्ति का नाम जोड़ना है, और उसके बाद आप उस मंतर का उच्चारन कीजिए, इस मंतर क ऐसे कुछ नंबर नहीं है कि इसको 108 बार बोलना है, 50 बार बोलना है, इसे आपको दिन में जब भी समय मिले आपको बोलते रहना है, आप मन में भी बोल सकते हैं, कोशिश कीजिएगा कि जब आप मंतर का उच्चारन करें तो उस समय कोई भी आपके आसपास ना हो, आपको अकेले बैठ कर इसका उच्चारन करना है, ऐसा नहीं करना है कि कुछ भी काम करते करते आप उच्चारन कर रहे हैं, ऐसा नहीं, आपको खाली बैठ कर और उसके बाद इस मंतर का उच्चारन करना है, तो आप पूरे दिन भर में आपको इस बात का ध्यान रखना है कि टोट कि दिन भर में आपने चार बार कर लिया इसको तो अगर आप इस तरह से इस विधी से अगर इसको करते हैं तो आप जिसे भी अपने वश में करना चाहते हैं वो आपके वश में आ जाएगा इस वीडियो में दोस्तों मैंने आपको बताया कि कैसे आप किसी महिला को अपने कर सकते हैं आपकी हर समस्या का समधान आपको तुरंट करके तो आपको बिल्कुल भी घबरानी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हर समस्या का समाधान हमारे पास है आप हमें कॉल कर सकते हैं और हमसे बात कर सकते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों धन्यवाद